Welcome to only IAS. ये जो सेशन अभी हम डिस्कस करने वाले हैं ये कॉम्प्रिहेंसिव प्रीलिम्स स्पेशल बैच 2022 का पार्ट है। ये टॉपिक अपने आप में इंडिपेंडेंट है और अपनी कंप्लीट इंफॉर्मेशन कंटेन करता है, तो आप बहुत इत्मीनान से इस पूरे सेशन को देख सकते हैं। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं।
Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Polity के इस सेशन में। ये हमारा पहला लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम सबसे पहले तो कुछ फंडामेंटल्स समझेंगे, जैसे कि ये जो सब, सब्जेक्ट है हमारा that is Indian Polity, जिसे आप हिंदी में भारतीय राज व्यवस्था भी बोलते हैं। तो जो सबसे बड़ा और पहला सवाल हमारे लिए होगा that will be कि इस सब्जेक्ट को Indian Polity या फिर पॉलिटी क्यों कहते हैं। ये तो पहला क्वेश्चन हो जाएगा। और दूसरा क्वेश्चन ये होगा कि जब इस विषय का नाम Indian Polity या फिर राज व्यवस्था है तो हम इसमें Constitution क्यों स्टडी करने लग जाते हैं। इन दोनों ही सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। धीमे धीमे हम इसे प्रोसीड करते हैं। सबसे पहले तो हम स्टार्ट करते हैं कि आखिर इसे पॉलिटी या फिर राज व्यवस्था क्यों कहते हैं। इस स्कॉलर ने कहा है कि अगर आप किसी चीज को विस्तार से समझना चाहते हैं then go through the words, शब्दावली खंगालिए। तो हम भी वही करते हैं। सबसे पहले तो आप इस शब्दावली को देखिए, that is polity. मैं आपको बता दूं कि जो पॉलिटी वर्ड है ये ग्रीक भाषा के शब्द पॉलिस से निकला है। ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है पॉलिस। इस पॉलिस वर्ड से ही ये पॉलिटी निकला है। पॉलिस वर्ड का जो मतलब था that was city state, या फिर आप इसे नगर राज्य कह सकते हैं। उस समय anything that was concerned with city state was called as polis. At that time कोई भी चीज या फिर कोई भी मामला जो सिटी स्टेट से रिलेटेड था उसे हम पॉलिस कहा करते थे, और बाद में वहीं से यह शब्द निकल के आया पॉलिटी। जो पहले के सिटी स्टेट थे वो बाद में एम्पायर्स में कन्वर्ट हुए और फिर नेशन स्टेट में कन्वर्ट हो गए। तो मतलब वर्तमान में जो नेशन स्टेट से रिलेटेड अफेयर्स हैं उन्हें आप पॉलिटी कहते हैं। यहां पर देखिए आपके मन में एक सवाल आ सकता है कि ये एंशिएंट ग्रीस की हम बात कर रहे हैं तो ग्रीस है कहां? देखिए जो ग्रीस है वो आज भी वही है जहां पहले हुआ करता था। ये यूरोप का मैप है और यहां पर यूरोप के कॉन्टिनेंटल यूरोप के सदर्न पार्ट में आप ये ग्रीस देख पा रहे हैं। कॉन्टिनेंटल यूरोप हम इसलिए बोलते हैं because वैसे तो ब्रिटेन भी यूरोप का ही पार्ट है, लेकिन इसके बीच में इंग्लिश चैनल है, तो ये कॉन्टिनेंटल यूरोप का पार्ट नहीं है। यहां पर देखिए इसका एक लार्ज मैप दिया गया है। एक्चुअली में जो एंशिएंट ग्रीस था वहां पर कई सारे सिटी स्टेट्स हुआ करते थे, जैसे कि एथेंस, स्पार्टा, कॉरिंथ, थेबेस और डेल्फी। ये सब छोटे छोटे सिटी स्टेट हुआ करते थे। स्पार्टा यहां पर है, देखिए ये है एथेंस, ये है थेबस, ये है डेल्फी और ये है कोरिंथ। ऐसे कई सारे सिटी स्टेट उस समय हुआ करते थे। इन सिटी स्टेट्स का नाम आपने निश्चित तौर पर 300 और ट्रॉय जैसी मूवीज में सुना होगा। अब यहां पर एक बड़ा सवाल आपके मन में आ सकता है कि सिटी स्टेट का एक्चुअली में मतलब क्या होता है। अगर मैं आपको सामान्य तरीके से बताऊं तो जब एक सिटी स्टेट की तरह बिहेव करने लगती है तो हम उसे सिटी स्टेट कहते हैं। स्टेट की तरह बिहेव करने का मतलब यह है कि उस सिटी के पास अपना खुद का लेजिस्लेचर हो, वो अपने लिए सारे कानून खुद ही बनाए, उनके पास अपनी सरकार हो, पॉपुलेशन हो, टेरिटरी हो। स्टेट का मतलब अभी हम विस्तार से समझेंगे। उस समय जैसे ये स्पार्टा है या फिर एथेंस है, ये अपने आप में सॉवरेन होते थे, ये अपने लिए खुद ही कानून बनाते थे, खुद ही खुद को गवर्न करते थे और कई बार तो इनमें खुद में भी कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता था। तो ये तो एंशिएंट के सिटी स्टेट हुआ करते थे और इनसे एसोसिएटेड जो भी अफेयर्स होते थे, मैटर्स होते थे, उन्हें पॉलिस कहा जाता था और यही पॉलिस है आज का पॉलिटी। अच्छा, एक बात बताइए, क्या आज कोई सिटी स्टेट है क्या? अगर इस सवाल का जवाब आपको देना हो तो मैं आपकी ओर से दे देता हूं, हां, आज भी सिटी स्टेट्स हैं। सबसे प्राइम एग्जांपल वेटिकन सिटी का है। वेटिकन सिटी बहुत ही छोटी सी लोकेशन है, आपको पता होगा ये दुनिया का सबसे छोटा देश है। इनके पास अपनी डिफाइंड टेरिटरी है, कुछ लोग हैं, ये अपने लिए खुद ही कानून बनाते हैं और ये सॉवरेन है। तो वेटिकन सिटी आज एक प्राइम एग्जांपल है सिटी स्टेट का। वैसे तो अब सिटी स्टेट्स नहीं है, लेकिन Vatican City can be considered as city state. इसके अलावा अगर आप चाहें तो स्विट्जरलैंड को भी सिटी स्टेट बोल सकते हैं। स्विट्जरलैंड अपने आप में एक सिटी ही है और उसके आसपास का जो एडजॉइनिंग एरिया है वो मिलाकर बन जाता है एक देश। तो पहले सिटी स्टेट्स ये जो हुआ करते थे, फिर बड़े-बड़े एम्पायर्स डेवलप हुए और इन एम्पायर्स ने इन सिटी स्टेट्स को निगल लिया। तो सिटी स्टेट्स के बाद जो दौर आया वो था बड़े-बड़े एम्पायर्स का, जिसमें Roman empire, Ottoman empire, Persian empires develop हुए। लेकिन ये एम्पायर्स इतने ज्यादा बड़े थे कि खुद को बहुत लंबे समय तक सस्टेन नहीं कर पाए। तो ये एम्पायर्स अगेन कई सारे हिस्सों में टूटे और कॉन्सेप्ट आया नेशन स्टेट का। नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट ऐसा था, नेशन का मतलब ये होता है कि जब कुछ लोग किसी डिफाइंड टेरिटरी में किसी एक कॉमन थ्रेड से बंधे हो, किसी कोई एक चीज जो उनको जोड़ के रखे, वो एक चीज क्या हो सकती है? लैंग्वेज हो सकती है, एथनिसिटी हो सकती है, कल्चर हो सकता है, रिलीजन हो सकता है। अगर वो किसी चीज से जुड़े हुए हैं तो उसे हम कहते हैं नेशन स्टेट। इस लिहाज से अगर आप देखें तो कई सारे नेशन स्टेट डेवलप हुए जब बड़े-बड़े एम्पायर्स टूटे। क्या इंडिया एक नेशन स्टेट है? नहीं, इंडिया नेशन स्टेट नहीं है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि नेशन स्टेट बनने की पूर्व शर्त यह है कि जो भी स्टेट है उसमें रहने वाले लोग एक कॉमन थ्रेड से बंधे हो। वो रिलीजन हो सकता है, लैंग्वेज हो सकता है, एथनिसिटी हो सकती है, कल्चर हो सकता है। भारत में ऐसा नहीं है। भारत में कई सारे रिलीजन, एथनिसिटी, कल्चर रहते हैं। इंडिया बहुत डाइवर्स कंट्री है, इसीलिए इंडिया को नेशन स्टेट की कैटेगरी में नहीं रखा जाता, बल्कि आप इंडिया को कहते हैं स्टेट ऑफ नेशंस।
स्टेट ऑफ नेशंस। तो अभी तक आपने इस क्रम में जो समझा है मैं उसे ही आपके लिए दोहराता हूं। हम बात कर रहे थे कि पॉलिटी का मतलब क्या होता है। तो पॉलिटी ग्रीक लैंग्वेज के वर्ड पॉलिस से निकला है, जिसका मतलब था सिटी स्टेट। इसका मतलब जो कुछ भी सिटी स्टेट से संबंधित है, नगर राज से संबंधित है, वो पॉलिस है, यानी कि पॉलिटी है। सिटी स्टेट बाद में खत्म हुए, बड़े बड़े एम्पायर्स आए, एम्पायर्स टूटे और नेशन स्टेट बने। इंडिया नेशन स्टेट नहीं है, इंडिया है स्टेट ऑफ नेशंस। तो ये तो अंग्रेजी की शब्दावली को हमने खंगाला, दैट वाज पॉलिटी। तो आप समझ गए कि पॉलिटी का मतलब क्या होता है। अब मैं आपको लेकर चलता हूं हिंदी की शब्दावली की ओर, जो है राज व्यवस्था। अगर आप समझें तो राज व्यवस्था दो शब्दों से मिलकर बनी है, राज प्लस व्यवस्था। अब यहां पर आप इस शब्द को थोड़ा सा शुद्ध करें, राज को, तो यह बन जाएगा राज्य, और व्यवस्था तो अपने आप में व्यवस्था ही रहेगी। राज्य मतलब कि स्टेट और व्यवस्था मतलब कि सिस्टम। अब आपको अगर राज व्यवस्था का मतलब समझना है तो आपको इन दोनों शब्दों का मतलब बहुत ही बढ़िया से समझना होगा, तभी आप राज व्यवस्था का मतलब समझ पाएंगे और तभी आप समझ पाएंगे राज व्यवस्था ये जो सब्जेक्ट है हम इसमें अल्टीमेटली Constitution क्यों पढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको व्यवस्था समझाता हूं, उसके बाद आप राज व्यवस्था समझिएगा। देखिए, व्यवस्था की एक बहुत ही स्टैंडर्ड डेफिनेशन है, वो ये है कि system is set of elements that are interconnected और इंटर रिलेटेड। हिंदी में कहें तो व्यवस्था कुछ ऐसे तत्वों का समुच्चय होती है जो परस्पर अंतर संबंधित होते हैं। अब इसका भला क्या मतलब हुआ? देखिए, जो भी व्यवस्था होगी या सिस्टम होगा उसमें कई सारे कंपोनेंट्स होते हैं, कई सारे एलिमेंट्स होते हैं जो आपस में जुड़े हुए होते हैं। एक एग्जांपल लेते हैं कंप्यूटर का। अभी तो आप लैपटॉप और आईपैड्स वगैरह यूज करते हैं, इसके पहले या कई सारे लोग अभी भी कंप्यूटर सिस्टम इस्तेमाल करते हैं, उन्हें हम इन जनरल सिस्टम कह दिया करते हैं या कंप्यूटर सिस्टम कह दिया करते हैं। कंप्यूटर सिस्टम में कई सारी चीजें होती हैं, जैसे कि यहां पर आप देख लीजिए, ये सपोज करिए कंप्यूटर यहां पे बनाया गया है, तो एक कंप्यूटर में मॉनिटर आपको मिल जाएगा, कीबोर्ड मिल जाएगा, माउस मिल जाएगा, सीपीयू मिल जाएगा। ये सब इस कंप्यूटर सिस्टम के कंपोनेंट्स हैं या फिर एलिमेंट्स हैं। तो हमने देखा कि एक सिस्टम में कई सारे एलिमेंट्स होते हैं, फर्दर वो इंटरकनेक्टेड होते हैं। मतलब ये जो कीबोर्ड है ये कनेक्टेड होगा आपके मॉनिटर से, अल्टीमेटली सब कुछ एक दूसरे से जुड़ा हुआ होगा, तभी ये सिस्टम वर्क करेगा। अगर ये इंटरकनेक्टेड नहीं होंगे तो आप इसे अल्टीमेटली सिस्टम नहीं कह पाएंगे। यहां पर एक और एग्जांपल आप ह्यूमन बॉडी का ले सकते हैं। ह्यूमन बॉडी भी अपने आप में एक सिस्टम ही होती है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि आपकी बॉडी कहां है तो आप क्या दिखाएंगे? अपना हाथ, वो तो आपका हाथ है। सिर, वो सिर है। आंखें, वो आंखें हैं। अल्टीमेटली जो ह्यूमन बॉडी है वो इन सभी ऑर्गन्स को मिलाकर बनती है जो आपस में जुड़े हुए हैं। तो इस तरीके से आप देखें तो जो सिस्टम होता है उसमें कई सारे एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, और ये एलिमेंट्स आपस में पूरी तरीके से जुड़े हुए होते हैं, और जब ये एलिमेंट्स आपस में इंटरकनेक्ट होते हैं तभी ये बनता है एक सिस्टम।
ठीक है, अब ये तो हो गया सिस्टम का मतलब। अब आप समझिए राज्य का क्या मतलब है। जैसे कि हमने कहा कि राज व्यवस्था यानी कि राज्य एक व्यवस्था है, और मैंने ये कहा कि व्यवस्था कुछ तत्वों का समुच्चय है जो परस्पर अंतर संबंधित है, मतलब व्यवस्था में कुछ तत्व होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं। तो अगर राज्य भी एक व्यवस्था है तो राज्य में भी कुछ एलिमेंट्स होंगे कि नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। तो राज्य में कौन से एलिमेंट्स होते हैं आप वो देखिए। राज्य में बेसिकली चार एलिमेंट्स होते हैं। पहला है पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या, दूसरा है टेरिटरी, तीसरा है गवर्नमेंट और चौथा है सॉवरेनिटी। हिंदी में जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता। यूपीएससी ने प्रीलिम्स 2021 में बिल्कुल यही क्वेश्चन पूछा था आपसे कि स्टेट का क्या मतलब होता है। वहां पर आपके पास चार ऑप्शंस थे, केवल पहला ऑप्शन ऐसा था जिसमें ये चारों एलिमेंट्स इनडायरेक्टली मेंशन किए गए थे और वही इसका सही जवाब था कि स्टेट का क्या मतलब है। देखिए यूपीएससी बहुत फंडामेंटल्स पे सवाल पूछ रही है। वो आपसे राज्य का मतलब पूछते हैं, अधिकार का मतलब पूछते हैं, समानता का मतलब पूछते हैं, इक्वलिटी का क्या मतलब है, राइट का क्या मतलब है, और हम बड़ी बड़ी बातें पढ़ के जाते हैं और फंडामेंटल्स में गलतियां हो जाती हैं। तो आपको फंडामेंटल्स बिल्कुल क्लियर रखने हैं। हम पूरी पॉलिटी पढ़ जाते हैं और हमें स्टेट का मतलब क्लियर नहीं होता, ये तो डिसअपॉइंटिंग होगा ना। अब यहां पर देखिए चार एलिमेंट्स हैं जो आपस में मिलकर बनाते हैं स्टेट। तो पहला जो एलिमेंट है दैट इज पॉपुलेशन. पॉपुलेशन का होना बहुत जरूरी है किसी भी स्टेट को स्टेट बनने के लिए। सपोज करिए कि एक ये आइलैंड है, ठीक है, इस आइलैंड पर किसी एक देश की सॉवरेनिटी है, ये आइलैंड किसी देश का है, वो देश इस आइलैंड के संबंध में कानून बनाता है और उस देश के पास अपनी सरकार भी है। तो क्या हम इस आइलैंड को एक स्टेट कह देंगे क्या? नहीं, स्टेट को आप कंट्री के टर्म में लीजिएगा। वर्तमान में स्टेट को एक नेशन या कंट्री कहा जाता है। पहले स्टेट को, जैसे अभी तो जो स्टेट हैं कई सारे देशों में वो सब यूनिट्स होती हैं, जैसे भारत में कई सारे राज्य हैं ना, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, मिजोरम, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर तो अभी राज्य नहीं रहेगा, वो यूटी बन गया। लेकिन यहां पे जो स्टेट को हम कह रहे हैं, मेंशन कर रहे हैं, ये कंट्री के टर्म में है। तो चूंकि ये जो आइलैंड है यहां पर तीनों चीज होने के बावजूद, टेरिटरी होने के बावजूद, गवर्नमेंट और सॉवरेंटी होने के बावजूद पॉपुलेशन नहीं है, तो आप एक आइलैंड को स्टेट नहीं कह सकते जहां पर लोग रहते ही ना हो। किस बात का स्टेट जब लोग ही नहीं है तो। अब किसी भी स्टेट की जो पॉपुलेशन होती है वो दो तरीके की हो सकती है। एक तो होती है सिटीजन, ठीक है, और दूसरी होती है नॉन सिटीजन, ठीक है। सिटीजन वो लोग होते हैं, सिटीजनशिप एक स्टेटस होती है जो आ, किसी भी स्टेट की गवर्नमेंट उनके लोगों को ग्रांट करती है। तो सिटीजनशिप एक स्टेटस है, स्टेटस है। इसका मतलब यह है कि वो राज्य कुछ लोगों को रिकॉग्नाइज करता है कि आप हमारे नागरिक हैं और राज्य द्वारा दी जाने वाली वेरियस फैसिलिटीज उस सिटीजन को अवेलेबल होती हैं। कई सारे लोग होते हैं जो परमानेंटली किसी स्टेट में जाकर रिसाइड करने लगते हैं, लेकिन राज्य ने अभी तक उन्हें अपने सिटीजन के रूप में रिकॉग्नाइज नहीं किया है, ऑल्दो वो वहां पर रह रहे हैं, तो वो होंगे, वो उस राज्य के होंगे नॉन सिटीजन, ठीक है।
देखिए, सिटीजनशिप बहुत इंपॉर्टेंट होती है किसी भी व्यक्ति के लिए। सिटीजनशिप खाने में नमक की तरह होती है। अगर आपके पास सिटीजनशिप है तो आपको फील नहीं होता कि मैं किसी देश का नागरिक हूं, लेकिन अगर आपके पास सिटीजनशिप ना हो तब आपको महसूस होगा कि इसका मतलब क्या होता है। एज्यूम कर लेते हैं कि आज के बाद से आप भारत के नागरिक नहीं हैं, आपके जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? आप ट्रेवल नहीं कर सकते क्योंकि आपको टिकट नहीं मिलेगी, आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अवेल नहीं कर सकते कोई, क्योंकि कोई भी इंस्टीट्यूशन आपको एडमिशन नहीं देगा, आप पॉलिटिकली पार्टिसिपेट नहीं कर सकते और आप किसी भी गवर्नमेंट फैसिलिटी का इस्तेमाल नहीं कर सकते। इन दैट केस आपके पास सिर्फ एक अल्टरनेटिव होगा कि आप जंगल में किसी नदी के किनारे कुटिया बना के बस जाएं। मतलब अगर आप किसी देश के नागरिक नहीं हैं तो ये आपके जीवन को बहुत ही बुरी तरीके से प्रभावित करता है। तो पॉपुलेशन दो तरीके की हो सकती है, सिटीजन और नॉन सिटीजन, और पॉपुलेशन का होना किसी भी स्टेट के लिए बहुत जरूरी है। अगर ये एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है तो उसे आप स्टेट नहीं कह पाएंगे। दूसरा मामला हुआ टेरिटरी का। किसी भी स्टेट के स्टेट होने के लिए वहां पर टेरिटरी होना बहुत जरूरी है। सपोज करिए कि एक शिप है, उस शिप पर कुछ लोग रहने लग गए। उन्होंने कहा कि नहीं, हमारा झंडा होगा, हमारा पासपोर्ट होगा, हम अपनी सरकार बनाएंगे और अपने लिए कानून खुद ही बनाएंगे। और वो जो शिप है वो हाई सी में यानी कि समंदर के बीचों बीच तैर रहा है। अब वहां पर पॉपुलेशन भी है, गवर्नमेंट भी उन्होंने बना ली और उनके पास सॉवरेंटी भी है कानून बनाने की, लेकिन उनके पास कोई टेरिटरी नहीं है। आप एक शिप को देश नहीं कह सकते, तो टेरिटरी का होना बहुत जरूरी होगा। ठीक है, तीसरा मामला आता है गवर्नमेंट का। किसी भी देश के देश होने की पहली शर्त है कि वहां पर सरकार होनी चाहिए। सरकार होने का क्या मतलब बना? एक ऐसी बॉडी जो कानून को बनाए और इंप्लीमेंट करे और विवाद की स्थिति में विवादों का निपटारा करे। एग्जाम्पल के तौर पे एक छोटा सा आइलैंड है, ठीक है, उस आइलैंड पर कई सारी जनजातियां रहती हैं। लाइक हमारे यहाँ एक सेंटिनलीज आइलैंड है, वहां पर सेंटिनलीज जनजाति रहा करती है, तो वहां पर पॉपुलेशन है, उनके पास आइलैंड की ये पूरी टेरिटरी भी है। क्योंकि जो जनजातियां हैं वो अपने लिए नियम कानून खुद ही बनाती हैं और सरकार उन्हें इंटरफेयर नहीं करती, तो उनके पास सॉवरेनिटी भी है, लेकिन उनके पास सरकार नहीं है। वो एक कबीलाई जीवन जीते हैं, वो हंटर गैदरर हैं, चीजों को इकट्ठा करते हैं और खा लेते हैं। इस लिहाज से हम सेंटिनलीज जनजाति को एक देश नहीं कह सकते, ऑल्दो उनके पास तीनों एलिमेंट्स हैं एक्सेप्ट गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट का होना भी किसी भी टेरिटरी के लिए सरकार या राज्य का होना बहुत जरूरी है। अब जो चौथा बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है दैट इज सॉवरेनिटी, यानी कि संप्रभुता। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। संप्रभुता सर्वोच्च शक्ति होती है, ये सुप्रीम अथॉरिटी होती है जो किसी भी गवर्नमेंट को डिसीजन मेकिंग ग्रांट करती है। सॉवरेनिटी का मतलब ये होता है कि आप अपने इंटरनल और एक्सटर्नल अफेयर्स में फ्री हैं। मतलब कोई भी सरकार अपने आंतरिक मामलों में और अपने बाह्य मामलों में जो भी कानून बनाएगी वो स्वतंत्र होकर बनाएगी, उसके ऊपर कोई दबाव नहीं होगा, कोई और उसे दबा नहीं सकता या उसके ऊपर अथॉरिटी इंपोज नहीं कर सकता। जैसे कि हम, मैंने कहा कि sovereignty is the supreme power, तो प्रभुता सर्वोच्च शक्ति होती है, तो उसके ऊपर कोई नहीं हो सकता। एग्जाम्पल के तौर पे हम काफी लंबे समय तक ब्रिटिशर्स की कॉलोनी थे, ब्रिटिशर्स का हमारे ऊपर शासन था, भारत में पॉपुलेशन थी, लोग रहते थे, हमारे पास हमारी डिफाइंड टेरिटरी भी थी, सरकार भी थी जो अंग्रेजों ने बना रखी थी, कोर्ट ऑफ या लेजिस्लेचर्स हुआ करते थे, एग्जीक्यूटिव काउंसिल हुआ करती थी। हमारे पास क्या एब्सेंट था? दैट वाज सॉवरेनिटी। ठीक है, सॉवरेनिटी एब्सेंट थी बिकॉज हमारे लिए जो कानून थे वो ब्रिटिशर्स बनाया करते थे, इंडियंस अपने लिए सुप्रीम पावर नहीं थे, इसलिए हम खुद को स्टेट नहीं कह सकते थे, हम थे कॉलोनी, हम थे उपनिवेश। तो आपने समझा कि किसी भी राज्य के राज्य होने की एक बहुत ही महत्वपूर्ण शर्त है कि वहां पर सॉवरेनिटी हो। मैं आपको बता दूं कि इन चारों एलिमेंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट माना जाता है दैट इज सॉवरेनिटी। लेकिन एक बात मैं बहुत ध्यान से आपको समझाना चाहता हूं, इस पॉइंट को बिल्कुल ध्यान से सुनिए, कभी मिस मत करिएगा। ये जो चारों एलिमेंट हैं ये ऑप्शनल नहीं है। ऑप्शनल ना होने का मतलब क्या है कि अगर आपसे यह कहा जाए कि इनमें से कौन सा होगा तो राज्य बनेगा, कौन सा नहीं होगा तो राज्य बनेगा, इनमें से कोई भी एलिमेंट एब्सेंट है तो राज्य नहीं बन सकता। इस लिहाज से मैं स्पष्ट शब्दों में कहूं तो इन चारों एलिमेंट्स में से आप किसी को भी ज्यादा या कम महत्वपूर्ण नहीं कह सकते। ऑल्दो सॉवरेंटी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि सॉवरेंटी नहीं है तो फिर एक इनह्यूमन कंडीशन क्रिएट हो जाती है। स्टिल आप गवर्नमेंट टेरिटरी और पॉपुलेशन को सॉवरेंटी के ऊपर नहीं रख सकते। मतलब कि स्टेट होने की ये जो चार कंडीशंस हैं, इन चारों में चार की चारों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। इनमें से एक भी एब्सेंट है तो स्टेट नहीं कहा जा सकता। तो आपने ये समझ लिया कि किसी भी स्टेट के स्टेट होने के लिए जरूरी है कि चार के चारों एलिमेंट वहां पर प्रेजेंट हों। यहां पर देखिए मैं आपको कुछ और फंडामेंटल समझा देता हूं, जैसे गवर्नमेंट का क्या मतलब होता है। गवर्नमेंट के बेसिक थ्री ऑर्गन्स होते हैं। जो पहला ऑर्गन है दैट इज लेजिस्लेचर, यानी कि व्यवस्थापिका, जिसका काम है कानून को बनाना। दूसरा ऑर्गन है एग्जीक्यूटिव, यानी कि कार्यपालिका, जिसका काम है कानून को इंप्लीमेंट करना। और तीसरा इंपॉर्टेंट ऑर्गन है जुडिशरी, यानी कि न्यायपालिका। इनका काम है अगर कोई विवाद होता है तो उसका निपटारा करना, Constitution को एक्सप्लेन करना, उसे प्रोटेक्ट करना। अब यहां पर देखिए, अगर विवाद दो राज्यों के बीच में होता है, केंद्र या राज्य के बीच में होता है, तो ऐसे विवादों के निपटारा करने का जो पूरा एक काम है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो हमारी न्यायपालिका के पास है, जुडिशरी के पास है। यहां पर देखिए जो लेजिस्लेचर है वो भारत में अगर आप बात करें तो जैसे कि केंद्र को आप सेंटर बोल सकते हैं, बाकी कई सारे स्टेट्स हैं, तो सेंटर में जो लोग कानून बनाते हैं, जैसे जो सेंट्रल लेजिस्लेचर है उसमें दो हाउस हैं, एक है लोकसभा और दूसरी है राज्यसभा। लोकसभा और राज्यसभा में जो भी लोग कानून बनाने के लिए बैठते हैं उन्हें कहा जाता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यानी कि जो एमपी होते हैं वो लोकसभा और राज्यसभा में होते हैं। लोकसभा में जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जाते हैं उन्हें लोग डायरेक्टली चुनकर भेजते हैं, जबकि राज्यसभा में राज्यों के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो जाते हैं उन्हें इनडायरेक्टली इलेक्ट किया जाता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उन्हें भी कहा जाता है जो राज्यसभा में बैठते हैं। अगर आप स्टेट्स में जाएं, जैसे कि उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, मणिपुर राज्यों में, तो वहां पर जो लेजिस्लेचर होती है उसे लेजिस्लेटिव असेंबली कहा जाता है, ठीक है। और जो लेजिस्लेटिव असेंबली होती है उसमें जो लोग बैठते हैं उन्हें कहा जाता है एमएलए, यानी कि member of legislative assembly, MLA, ठीक है। मतलब जो केंद्र में है उन्हें कहा जाता है एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और जो स्टेट्स में है उन्हें कहा जाता है एमएलए। कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर राज्यों में भी एक अपर हाउस होता है, जैसे केंद्र में लोकसभा और राज्यसभा होती है, वैसे ही राज्यों में भी एक अपर हाउस होता है लेजिस्लेटिव असेंबली के इतर, उसे कहा जाता है लेजिस्लेटिव काउंसिल। लेजिस्लेटिव काउंसिल सभी राज्यों में नहीं होती, छह बड़े राज्यों में लेजिस्लेटिव काउंसिल है। तो जो लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स होते हैं उन्हें कहा जाता है एमएलसी, यानी कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो आपने ये समझा कि केंद्र में जो लेजिस्लेटर्स होते हैं जो हमारे लिए कानून बनाते हैं उन्हें कहा जाता है एमपी, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और जो राज्यों में होते हैं उन्हें कहा जाता है MLA, member of legislative assembly. और जिन राज्यों में अपर हाउस भी है यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, उनके मेंबर्स को कहा जाता है एमएलसी, यानी कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो ये तो फंडामेंटल्स हैं जो आप अपनी आम बोलचाल के जीवन में भी देखते रहते हैं और सुनते रहते हैं। अगर हम एग्जीक्यूटिव की बात करें तो एग्जीक्यूटिव में वही लोग होते हैं जो लेजिस्लेचर से आते हैं। लेजिस्लेचर से ही कुछ लोगों को चुनकर मंत्री बना दिया जाता है और वो हमारे एग्जीक्यूटिव का पार्ट बन जाते हैं। तो जो मंत्री एग्जीक्यूटिव का पार्ट बनते हैं उन्हें कहा जाता है टेम्परेरी एग्जीक्यूटिव, क्योंकि वो महज पांच साल के लिए, पांच साल के लिए होते हैं, ठीक है। और दूसरे होते हैं परमानेंट एग्जीक्यूटिव। परमानेंट एग्जीक्यूटिव वो लोग होते हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज से चुनकर जाते हैं। जैसे आप एग्जाम पास कर लेंगे और आईएएस बनेंगे, उसके बाद आप सचिव भी बनेंगे, तो आप परमानेंट एग्जीक्यूटिव का पार्ट होंगे। तो एग्जीक्यूटिव दो तरीके की होती है, टेम्परेरी और परमानेंट। हमारे यहाँ इंडिया में यूनिफाइड जुडिशरी का सिस्टम है। केंद्र में या बिल्कुल सेंटर में होता है सुप्रीम कोर्ट, उसके बाद राज्यों में होते हैं हाई कोर्ट और उसके नीचे लोअर कोर्ट्स होते हैं। तो ये तो कुछ फंडामेंटल्स हैं जैसे इंडिया वर्क कर रहा है। तो अब आइए हम अपने अगले बड़े सवाल का जवाब लेते हैं, वो ये है कि जब इस शब्द, इस सब्जेक्ट को हम पॉलिटी कहते हैं, राज व्यवस्था कहते हैं, तो हम इसमें Constitution की स्टडी क्यों करते हैं? जैसा कि अभी तक आपने समझा कि राज्य को राज्य कहे जाने की मूल शर्त है कि वहां पर पॉपुलेशन होनी चाहिए, टेरिटरी होनी चाहिए, गवर्नमेंट होनी चाहिए और सॉवरेनिटी होनी चाहिए। अब बड़ा सवाल यह है कि किसी राज्य की पॉपुलेशन क्या होगी, कौन लोग होंगे सिटीजन और कौन लोग होंगे नॉन सिटीजन, ये कहां मिलेगा आपको?
मतलब भारत है, भारत की टेरिटरी क्या, कहां और कितनी है, हम कैसे नई टेरिटरी इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, कैसे जो हमारे पास एग्जिस्टिंग टेरिटरी है उसमें कोई बदलाव कर सकते हैं, इसकी जानकारी आपको कहां मिलेगी। मैंने आपसे कहा कि सरकार के तीन अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। इनके बारे में आपको जानकारी या जिक्र कहां पर मिलेगा? मैंने कहा कि इंडिया जो है वो सॉवरेन है, वो अपने कानून खुद ही बनाता है, हम किसी के भी प्रभाव में काम नहीं करते। ये अधिकार जो हमारी सरकार है उसे कहां से मिलता है? इन सभी सवालों का एक ही जवाब है, that is constitution. कहने का मतलब यह है कि अगर आपको स्टेट के बारे में समझना है, उसके बारे में कोई जानकारी इकट्ठा करनी है, तो यह बहुत जरूरी है कि आप उस किताब को पढ़ें जिसमें ये सारी जानकारियां दी गई हैं, और इस किताब को भारत में कहा जाता है इंडियन Constitution, भारतीय संविधान। तो अब हम बात करेंगे इंडियन Constitution के बारे में। तो जो सबसे पहले हमारे सामने सवाल होगा वो ये है कि Constitution होता क्या है। Constitution सेट ऑफ रूल्स है, कुछ कानूनों का एक सेट है, ग्रुप है, जो ये गाइड करता है कि एक कंट्री कैसे काम करेगी। उसके भीतर जो सब यूनिट्स हैं यानी कि स्टेट्स या पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, वो कैसे वर्क करेंगे, ये वही Constitution डिफाइन करता है और बताता है। तो ये तो Constitution की एक सिंपल सी डेफिनेशन हो गई। आपको कभी मेंस में लिखने का मौका मिल जाए, ऐसे में लिखना पड़ जाए, तो आप इसे मेंशन कर दीजिए। इसके अलावा भी आप Constitution के कई सारे जो आयाम हैं या फिर डेफिनेशंस हैं वो समझ सकते हैं। जैसे Constitution जो होती है वो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की एक बॉडी होती है जिसके हिसाब से किसी भी स्टेट को या तो बनाया जाता है या गवर्न किया जाता है। Constitution किसी भी जगह का फंडामेंटल लॉ होता है जो उस Society के, जो स्टेट में रह रहे हैं, उनके एस्पायरेशंस को या गोल्स को पूरा करता है। वो कंट्री कैसे आगे बढ़ेगी ये हमें उस Constitution से ही पता चलता है। Constitution एक ऐसा फ्रेमवर्क है जिसे ब्रीच नहीं किया जा सकता। वो हम सभी लोगों के एस्पायरेशंस को, गोल्स को, फ्रीडम को इंश्योर करता है और उसे सभी लोगों को फॉलो करना होगा। Constitution वो फंडामेंटल वैल्यूज डिफाइन करता है जिसे ब्रीच नहीं किया जाना चाहिए, जिसे ट्रेसपास नहीं किया जाना चाहिए। एक अक्सर सवाल उठता है कि Constitution काफी पहले बनाया गया, आज से लगभग 75 साल पहले, जो कि पूरे होने वाले हैं। तो क्या Constitution आज भी रेलेवेंट है? एग्जैक्टली, Constitution आज भी रेलेवेंट है, क्योंकि जो Constitution है उसे एक लिविंग डॉक्यूमेंट कहा जाता है। लिविंग डॉक्यूमेंट होने का मतलब यह है कि ऐसा नहीं कि आज से 75 साल पहले जो Constitution बना दिया गया वो ज्यों का त्यों वैसा ही आज भी रखा हुआ है। जो हमारे Constitution मेकर्स थे वो इनफ सेंसिबल थे, उन्हें पता था कि जो हमारी Society है वो आने वाले समय में बदलेगी।
वो भले ही मोबाइल फोन्स, इंटरनेट या लैपटॉप्स के बारे में जानकारी ना रखते हों, लेकिन उन्हें यह बात बहुत अच्छी तरीके से पता थी कि भविष्य में कुछ ऐसी चीजें आ सकती हैं जिसके संबंध में रेगुलेशंस रिक्वायर्ड होंगे जो आज एग्जिस्टेंस में नहीं है। इसीलिए उन्होंने Constitution में इनफ स्कोप छोड़ा कि उसमें समय समय पर बदलाव किया जा सके। तो Constitution एक लिविंग डॉक्यूमेंट है जिसमें वेरियस तरीके से चेंजेस किए जाते हैं। इसके लिए Constitution में अमेंडमेंट किया जाता है। जुडिशरी इंटरप्रेट करती है वेरियस जो क्लॉज हैं हमारे Constitution के, उसे फर्दर कई सारे लॉज पास किए जाते हैं, कानून बनाए जाते हैं जिनके माध्यम से हमारे Constitution में जो भी रिक्वायर्ड चेंजेस हैं वो समय समय पर किए जाते रहते हैं। तो Constitution एक लिविंग डॉक्यूमेंट है, ये सारी चीजें हमने समझ ली। कुछ कन्वेंशंस भी हैं, कुछ परंपराएं हैं जिनको फॉलो किया जाता है, कहीं लिखे नहीं गए हैं लेकिन काफी लंबे समय से वो ज्यों का त्यों फॉलो किए जा रहे हैं। इन्हें हिंदी में अभिसमय कहा जाता है। सिग्निफिकेंस क्या है Constitution की, मतलब Constitution क्यों जरूरी है? Constitution एक पॉलिटिकल फ्रेमवर्क हमें देता है जिसके जरिए हमें यह पता चलता है कि आखिर आखिर हमें कौन से डिसीजन कब और कैसे लेने हैं। अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट आता है या जो हमारी एस्पायरेशंस हैं, आइडियल्स हैं, जो हम चाहते हैं कि हमारा देश अचीव करे, हमने जो नेशनल स्ट्रगल देखा जिसे फेस करके हमने आज़ादी पाई, उस दौरान हमारे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें थी कि हमें आगे कैसे बढ़ना है और क्या-क्या प्लान्स हमारे होंगे, ये सारी चीज़ें आपको हमारे Constitution में ही मिल जाएंगी। Constitution हमें एक मोरल आइडेंटिटी देता है। मोरल आइडेंटिटी देने का मतलब ये है कि हम क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं। ये चीज डिफाइन की जाती है हमारे Constitution में। ये हर इंडिविजुअल की जो आइडेंटिटी है उसे रिफ्लेक्ट करता है। हम और आप हैं कौन, इसका एक जवाब हमें हमारे Constitution से मिलता है, जिसके बेसिस पर हम दुनिया में जाकर खड़े होते हैं और कहते हैं कि हम भारतीय हैं, वी आर इंडियंस। ये आइडेंटिटी हमें हमारा Constitution ही ग्रांट करता है। जब हमारा Constitution बनाया गया तो उसका बेसिक ऑब्जेक्टिव था क्या, क्यों बनाया गया इसे? ब्रिटिशर्स ने हमें काफी लंबे समय तक रूल किया था और हमारे लिए जो भी नियम कानून थे वही डिसाइड करते थे। फिर हमें आजादी मिली और हमने एक डॉक्यूमेंट तैयार किया जिसके बेसिस पे हमने ये कहा कि हम पूरा देश चलाएंगे। उसके बाद सरकार बनी तो हमारे Constitution का बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव तो ये था कि जो सरकार बनाई जा रही है, जिसके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो हमारे एम्बिशंस को, जो हमने अपने फ्यूचर के लिए डिसाइड किए थे, हमारी जो इच्छाएं थी, एस्पायरेशंस थी, उन्हें पूरा करने की जिम्मेदारी हमने एक सरकार पर दी। वो कौन सी कंडीशंस होंगी जिनमें ये सारी एस्पायरेशंस फुलफिल हो सकती हैं, वो हमारा Constitution डिफाइन करता है। वो हमारी सरकार को एम्पावर करता है कि वो एक जस्ट Society बनाए, यानी कि न्यायपूर्ण समाज बनाए। जस्ट Society का मतलब ये होता है कि जो जिसके लिए इंटाइटल्ड है उसे वही मिले।
जस्ट Society का मतलब यही होता है, मतलब अगर आपने कंट्री के बेनिफिट के लिए कुछ किया है तो आपको रिवॉर्ड दिया जाए। अगर आपने लॉ ब्रीच किया है, आपने देश को नुकसान पहुंचाया है, तो आपको पनिशमेंट दी जाए। अगर आप एजुकेटेड हैं और आपके पास योग्यता है कंट्री के वेलफेयर में, डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट करने को लेकर, तो आपको उसका मौका दिया जाए। तो न्यायपूर्ण समाज का मतलब यही है, जो जिसके लायक है उसे वो दिया जाए। यही एक्चुअली में जस्टिस की एक बेसिक सी डेफिनेशन भी होती है। जो हमारा Constitution है वो ये स्पेसिफाई करता है कि गवर्नमेंट के पास क्या अधिकार होंगे, Society कैसे गवर्न करेगी खुद को, ये हमारा Constitution डिफाइन करता है। ये कुछ बेसिक रूल्स बनाता है जिसमें ये कहा जाता है कि सरकार कहां कहां हस्तक्षेप करेगी, कहां कहां नहीं करेगी। ये कुछ लिमिटेशंस भी इंपोज करते हैं सरकार के ऊपर। ये नहीं कि सरकार को हमने चुन के भेज दिया तो उनको जो मर्जी में आ रहा वो कर रहे हैं, फिर तो एक ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट आ जाएगी ना, निरंकुश सरकार आ जाएगी। निरंकुशता ना आए तो यहां पर सरकार के ऊपर लिमिटेशंस भी इंपोज की गई हैं। जब भी सरकार के ऊपर लिमिटेशन की बात आती है तो हमारे दिमाग में एक शब्द आता है, ऐसा शब्द जिसके ऊपर कई बार प्रश्न पूछे गए हैं, एंड दैट इज कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, यानी कि संविधानवाद। क्या है संविधानवाद? कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म एक पॉलिटिकल फिलॉसफी है, एक राजनीतिक दर्शन है। इसका जो आइडिया है वो लिमिटेड गवर्नमेंट में छिपा हुआ है। सरकार सीमित होनी चाहिए, सरकार के पास असीमित शक्तियां नहीं होनी चाहिए, क्योंकि किसी भी सरकार के पास अगर असीमित शक्तियां आई तो वो अल्टीमेटली लोगों के अधिकार और स्वतंत्रता को छीनना शुरू कर देंगे। जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का बेसिस है वो एक्चुअली में मैग्ना कार्टा से ओरिजिनेट होता है, जो कि 1215 में इंग्लैंड के राजा जॉन ने साइन किया था, यानी कि किंग जॉन ने। वहां पर जो वेरियस ग्रुप के लोग थे वो अपने लिए अधिकारों की मांग कर रहे थे। पहले राजा निरंकुश हुआ करते थे, उन्हें जो मर्जी आती थी वो करते थे। फिर लोगों के दबाव में आकर किंग जॉन ने एक डॉक्यूमेंट साइन किया 1215 में, बहुत पहले की बात है, जिसे मैग्ना कार्टा कहा गया। इसे इंग्लिश बिल ऑफ राइट्स भी कहा जाता है, अधिकार पत्र कहा जाता है, जिसके जरिए किंग जॉन ने यह वादा किया कि मैं कुछ फंडामेंटल या बेसिक राइट्स सभी लोगों को दूंगा। यहां पर किंग जॉन की जो अथॉरिटी थी वो लिमिट हो गई। ये दुनिया में राइट्स की भी शुरुआत थी, ये दुनिया में लिमिटेड गवर्नमेंट की भी शुरुआत थी। तो आप इसे कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की शुरुआत भी कह सकते हैं। जो वेस्टर्न आइडिया है कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का, यानी कि संविधान का, वो निगेटिव है। निगेटिव इस सेंस में है कि ये सरकार की जो डिसीजन मेकिंग है उसे रिस्ट्रिक्ट करता है, उनकी पावर्स को रिस्ट्रिक्ट करता है, उन्हें लिमिट करता है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म है उसके कई सारे कंपोनेंट हैं, यानी कि सरकार को लिमिट करने के लिए क्या-क्या प्रावधान अपनाए जाते हैं। एक तो रूल ऑफ लॉ।
जो लॉ है उससे गवर्नमेंट को अबाइड करना होगा। रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट एवी डाइसी ने दिया था, जो कि ब्रिटिश पॉलिटिकल थ्योरिस्ट थे। रूल ऑफ लॉ के तीन लॉ हैं बेसिक, जिन पर हम आगे के लेक्चर्स में विस्तार से बात करेंगे कि कौन से वो तीन लॉ हैं और उनमें से कौन सा इंडिया में एप्लीकेबल है, कौन सा नहीं है। दो एप्लीकेबल है, एक नहीं है, मैं अभी बता देता हूं, लेकिन वो तीन कौन से हैं वो मैं आपको अपकमिंग लेक्चर्स में विस्तार से बताऊंगा। तो एवी डाइसी का जो रूल ऑफ लॉ है वो ये कहता है कि जो लॉ है उसके बेसिस पर ही गवर्नमेंट वर्क करेगी, तो मतलब गवर्नमेंट लिमिट हो रही है कि नहीं हो रही है। दूसरा पॉइंट है separation of power. Separation of power का मतलब यह है कि सरकार के तीन अंग हैं, हमने देखा, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। ये तीनों अलग अलग काम करेंगे, कोई एक दूसरे के अधिकार क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं करेगा, सभी की अपनी अथॉरिटीज होंगी और सब अपने अपने डोमेन में रहेंगे। फ्री प्रेस और मीडिया, मतलब विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, freedom of speech and expression, इसके जरिए सरकार को क्रिटिसाइज किया जाता है, उनकी पॉलिसीज को क्वेश्चन किया जाता है, वो जवाब देने के लिए बाध्य होते हैं। अल्टीमेटली उन्हें लोगों के बीच में से चुनकर जाना है और जब उनसे सवाल किया जाता है तो उन्हें जवाब देना होता है, तो ये उनकी अथॉरिटी को लिमिट करता है। चौथा है इंडिपेंडेंट जुडिशरी। जुडिशरी जब इंडिपेंडेंट होती है तो उनके पास ये रिव्यू का अधिकार है, मतलब अगर सरकार ने कोई ऐसा कानून बनाया जो लोगों के अधिकारों में हस्तक्षेप करता है या उनकी उनका जो वेलफेयर है उसे इंश्योर नहीं करता है, तो फिर जुडिशरी उसे नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकती है। इलेक्टेड गवर्नमेंट, सरकार को चुना जाता है, मतलब सरकार को लोगों के बीच में वापस आना होगा पांच साल के बाद। ये उनकी आर्बिट्रीनेस को लिमिट करता है, क्योंकि अगर आपने अपने अधिकारों का दुरुपयोग किया है, शक्तियों का दुरुपयोग किया है, तो जब आप दोबारा लोगों के बीच में जाएंगे तो लोग आपको बाहर का रास्ता दिखाएंगे। तो कई सारे एलिमेंट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को यानी कि संविधानवाद को इंश्योर करते हैं। बिल्कुल याद रखिएगा ये पांचों point, rule of law, separation of power, free press and media, independent judiciary और इलेक्टेड गवर्नमेंट, मींस में आपके काम आ जाएगा अगर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म पे कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है तो। तो आज के इस सेशन में हम लगभग सारे फंडामेंटल्स कवर कर चुके हैं। उम्मीद करता हूं ये सारी बातें आपको क्लियर हुई होंगी। इसका जो नेक्स्ट सेशन होगा उसमें हम हिस्टोरिकल डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे, यानी कि हमारा जो संविधान है उसका विकास कैसे हुआ। तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।